नमस्कार, आज का हमारा विषय है वाच्य। इस वीडियो में हम vachya ki paribhasha और प्रकारों को बड़े ही आसानी से और सरल शब्दों में समझेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम vachya ki paribhasha जानेंगे, इसके बाद उदाहरण के माध्यम से वाच्य को समझेंगे। vachya ki paribhasha, क्रिया के जिस रूप से यह जाना जाए कि क्रिया का संबंध कर्ता, कर्म या भाव से है, उसे वाच्य कहते हैं। दूसरे शब्दों में, क्रिया के जिस रूप से यह पता चले कि क्रिया का मुख्य विषय कर्ता है, कर्म है या फिर भाव है, तो उसे ही वाच्य कहते हैं। देखिए, क्रिया का मुख्य विषय अगर कर्ता है तो क्रिया का निर्धारण क्रिया के पुरुष, लिंग और वचन का निर्धारण कर्ता से होगा। और अगर क्रिया का मुख्य विषय कर्म है तो क्रिया के पुरुष, वचन और लिंग का निर्धारण कर्म के अनुसार होगा। अगर क्रिया का मुख्य विषय भाव है तो क्रिया के पुरुष, वचन और लिंग का निर्धारण भाव के अनुसार होगा। जैसे आप उदाहरण देखिए, पवन पत्र लिखता है, राधा के द्वारा गीत गाया गया, रोगी से उठा नहीं जाता। पवन पत्र लिखता है, इस वाक्य में लिखता है क्रिया है, राधा के द्वारा गीत गाया गया, यहाँ पर गाया गया क्रिया है, रोगी से उठा नहीं जाता, यहाँ पर उठा नहीं जाता क्रिया है। तो अब ध्यान से देखिए कि पवन पत्र लिखता है, इस वाक्य में कर्ता पवन है और क्रिया का मुख्य विषय भी पवन है कि कौन पत्र लिखता है, पवन पत्र लिखता है। तो पवन पुल्लिंग शब्द है और एक वचन है, इसलिए पवन के अनुसार ही, यहाँ पर कर्ता के अनुसार ही क्रिया का निर्धारण हुआ है कि लिखता है। अगर स्त्रीलिंग होता तो लिखती ही, लिखती है हो जाता। दूसरा उदाहरण देखिए, राधा के द्वारा गीत गाया गया, इस वाक्य में गाया गया क्रिया है और इस क्रिया का मुख्य विषय या इस क्रिया का संबंध कर्ता राधा से न होकर कर्म गीत से है कि राधा के द्वारा गीत गाया गया। तो इस क्रिया का मुख्य विषय यहाँ पर गीत है और गीत कर्म है। तो अब यहाँ पर देखिए कि गीत पुल्लिंग शब्द है, इसलिए राधा के द्वारा गीत गाई गई ना लिखकर यहाँ लिखा हुआ है कि राधा के द्वारा गीत गाया गया, क्योंकि यहाँ क्रिया का निर्धारण, क्रिया के पुरुष, वचन और लिंग का निर्धारण कर्म के अनुसार हुआ है। तीसरा वाक्य, रोगी से उठा नहीं जाता, इस वाक्य में उठा नहीं जाता क्रिया है और इसमें ना तो कर्ता प्रधान है न ही कर्म प्रधान है, यहाँ पर भाव प्रधान है।
दोस्तों, वाच्य के तीन भेद होते हैं, याद रखिएगा। वाच्य के कितने भेद? तीन भेद। सबसे पहले कर्तृवाच्य, कर्तृवाच्य, दूसरा कर्मवाच्य, तीसरा भाववाच्य। कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। सबसे पहले हम कर्तृवाच्य को जानेंगे। जब क्रिया का मुख्य विषय कर्ता हो, यानी जब क्रिया का संबंध कर्ता से हो, क्रिया का मुख्य विषय कर्ता हो, तो वहाँ पर आपका कर्तृवाच्य होगा। जैसे माँ ने रोटी बनाई, यहाँ पर क्रिया है बनाई। राधा गीत गाएगी, क्रिया है गीत गाएगी। मदन कलम खरीद रहा है, क्रिया है खरीद रहा है। ध्यान से देखिए, माँ ने रोटी बनाई, यहाँ पर माँ ने क्या बनाया? रोटी बनाई। रोटी बनाई किसने बनाई? माँ ने बनाई। माँ ने रोटी बनाई। इस वाक्य में कर्ता प्रधान है, क्योंकि माँ स्त्रीलिंग है यहाँ, और माँ के अनुसार ही यहाँ पर क्रिया का निर्धारण हुआ कि माँ स्त्रीलिंग है, तो यहाँ पर बनाया की जगह हो गया बनाई। तो इसमें आपका कर्तृवाच्य है, क्योंकि यहाँ पर क्रिया का निर्धारण माँ के अनुसार हुआ है, कर्ता के अनुसार हुआ है, और क्रिया का मुख्य विषय कर्ता ही है। तो जहाँ पर क्रिया का मुख्य विषय कर्ता हो, जहाँ क्रिया का संबंध सीधे सीधे कर्ता से हो, वो आपका कर्तृवाच्य हो जाएगा। राधा गीत गाएगी, इस वाक्य में राधा गीत गाएगी, गाएगी क्रिया है और इसका मुख्य विषय राधा है कि राधा गीत गाएगी। कौन गीत गाएगी? राधा। तो अब देखिए, राधा एक वचन स्त्रीलिंग है, इसलिए यहाँ क्रिया भी स्त्री, यहाँ क्रिया भी स्त्रीलिंग लिखी गई, गाएगी न कि गाएगा। तो यह आपका कौन सा हुआ? कर्तृवाच्य, क्योंकि इस वाक्य में कर्ता की प्रधानता है, कर्ता के अनुसार ही क्रिया का निर्धारण हुआ है। मदन कलम खरीद रहा है, इस वाक्य में खरीद रहा है क्रिया है, कौन खरीद रहा है? मदन खरीद रहा है। इस वाक्य में मुख्य विषय, क्रिया का मुख्य विषय मदन है, तो मदन कलम खरीद रहा है। मदन पुल्लिंग है, एक वचन है, इसलिए यहाँ पर हो गया खरीद रहा है, क्रिया हो गई। तो जब क्रिया का मुख्य विषय कर्ता हो या जब क्रिया का संबंध सीधे सीधे कर्ता से हो, तब आपका कर्तृवाच्य होता है। दूसरा देखिए कर्मवाच्य। जब क्रिया का मुख्य विषय कर्म हो, जब क्रिया का मुख्य विषय कर्ता न होकर कर्म हो, तो वहाँ पर आपका कर्मवाच्य हो जाएगा। उदाहरण देखिए, पिताजी के द्वारा, यहाँ इसका चिन्ह है कि कर्ता के बाद से या के द्वारा आता है, याद रखिएगा।
जैसे उदाहरण, पिताजी के द्वारा कहानी सुनाई जाएगी। इस वाक्य में जो क्रिया है सुनाई जाएगी। राम के द्वारा पत्र लिखा गया, क्रिया लिखा गया। शीला से गीत गाया जाएगा, क्रिया गाया जाएगा। अब देखिए यह कर्मवाच्य क्यों है? क्योंकि यहाँ क्रिया का मुख्य विषय कर्ता न होकर कर्म है कि पिताजी के द्वारा कहानी सुनाई जाएगी। क्या सुनाई जाएगी? कहानी। तो यहाँ क्रिया का संबंध सीधे सीधे कर्म से है, तो कहानी स्त्रीलिंग है, इसलिए हम यहाँ इसका निर्धारण कर्म के अनुसार कर दिए, क्रिया का निर्धारण। ऐसे तो पिताजी पुल्लिंग है तो लिखा जाता पिता के द्वारा कहानी सुनाया जाएगा, लेकिन यहाँ पर क्रिया का मुख्य विषय कर्म है, क्रिया का संबंध कर्म से है, तो हम कहानी स्त्रीलिंग है इसलिए यहाँ लिख दिया गया कहानी सुनाई जाएगी। यहाँ पर क्रिया का निर्धारण कर्म के अनुसार हुआ। दूसरा वाक्य देखिए, राम के द्वारा पत्र लिखा गया, क्रिया है लिखा गया, क्या लिखा गया? पत्र लिखा गया। इस वाक्य में भी कर्म प्रधान है, कर्ता प्रधान नहीं है। क्रिया है लिखा गया और कर्म है पत्र। वाक्य में कर्म की प्रधानता है, क्रिया का सीधे सीधे संबंध कर्म से है, तो अब कर्म के अनुसार ही क्रिया पर क्रिया के यहाँ लिंग वचन और, और पुरुष का निर्धारण हुआ। पत्र पुल्लिंग शब्द है तो यहाँ लिख दिया गया पत्र लिखा गया, न कि पत्र लिखी गई। समझ में आ रहा होगा। तीसरा उदाहरण देखिए, शीला से गीत गाया जाएगा, क्रिया है गाया जाएगा, शीला से गीत गाया जाएगा। इस वाक्य में क्रिया का संबंध कर्ता से नहीं है, सीधे सीधे कर्म से है कि क्या गाया जाएगा, गीत गाया जाएगा। तो अब यहाँ क्रिया का निर्धारण कर्म के अनुसार हुआ है। गीत पुल्लिंग शब्द है, इसलिए गीत गाया जाएगा, गाया जाएगा लिखा गया। इस क्रिया के लिंग का निर्धारण, वचन का निर्धारण कर्म के अनुसार हुआ है, तो यह आपका कर्मवाच्य है। तो समझ गए होंगे कि जब क्रिया का मुख्य विषय सीधे सीधे कर्ता न होकर कर्म हो, या जब क्रिया के पुरुष लिंग और वचन का निर्धारण कर्म के अनुसार हुआ हो, तो हाँ आपका कर्मवाच्य हो जाएगा। तीसरा भाव, तीसरा है भाववाच्य। जब क्रिया का मुख्य विषय भाव हो, जब क्रिया का मुख्य संबंध कर्ता और कर्म से न होकर भाव से हो, तो हाँ भाव वाच्य होता है। जैसे आप उदाहरण देखिए, धूप में चला नहीं जाता, वाक्य में चला नहीं जाता क्रिया है। अमन से रोया नहीं जाता, रोया नहीं जाता क्रिया है। उनसे गाया नहीं जा सकता, गाया नहीं जा सकता क्रिया है। तो दोस्तों इस भाववाच्य में आपको नहीं शब्द देखने को अधिकतर मिलता है, 99% आपको नहीं शब्द देखने को मिलेगा। ध्यान दीजिएगा, निषेधात्मक शब्द नहीं मिलेगा। धूप में चला नहीं जाता, इस वाक्य में न तो कर्ता प्रधान है न ही कर्म प्रधान है, यहाँ पर सीधे सीधे क्रिया प्रधान है कि चला नहीं जाता, तो यह भाववाच्य संग भाववाच्य हो गया। अमन से रोया नहीं गया, इस वाक्य में भी न तो कर्ता प्रधान है न कर्म प्रधान है, सीधे सीधे भाव ही प्रधान है, क्रिया ही इस वाक्य में प्रधान है, तो यह हो गया रोया नहीं गया, तो यह आपका भाववाच्य। उनसे गाया नहीं जा सकता, इस वाक्य में भी न तो कर्ता प्रधान है न ही कर्म प्रधान है, यहाँ क्रिया का मुख्य विषय क्रिया ही है, क्रिया का मुख्य विषय भाव है कि गाया नहीं जा सकता, तो ये आपका हो गया भाववाच्य। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आप सभी को धन्यवाद।